नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपना online institute target with Alok में। मैं Ravi Tiwari Current Affairs की रटलो श्रृंखला के साथ एक बार फिर आपके समक्ष उपस्थित हूं। संस्थान द्वारा यह श्रृंखला आपको हमेशा प्रदान की जाती है। इसी क्रम में इसका चौथा भाग लेकर मैं आपके सामने आया हूं। इससे पहले मैं 3 रटलो के भाग आप लोगों को हल करा चुका हूं। प्रदेश में बहुत सारी बड़ी परीक्षाएं आयोजित होनी है, जैसे पीसीएस हो गया, खंड शिक्षा अधिकारी हो गया, यूपीएसआई हो गया, सुपर टेट है और एनटीपीसी है। इनके लिए लगभग लगभग 10-11 महीने के करंट को आपको तैयार करना है। इसी क्रम में ये श्रृंखलाएं आपको प्रदान की जाती हैं। 50 प्रश्नों की ये श्रृंखला है, व्याख्यात्मक श्रृंखला है। संख्या में प्रश्न जरूर 50 हो सकते हैं, लेकिन अगर हम लोग पूरी व्याख्या को सुने और अच्छे से पेन डाउन करें तो लगभग लगभग एक प्रश्न के साथ हम लोग 3-4 प्रश्न और तैयार करते हैं और 50 के साथ साथ लगभग लगभग 200 प्रश्न हम लोग यहाँ पे श्रृंखला में तैयार करते हैं। तो आप लोग इस श्रृंखला के तैयार हो जाइए। आइए महत्वपूर्ण श्रृंखला का प्रारंभ करते हैं। इस श्रृंखला में कोरोना वायरस, राम मंदिर और जो बजट आपका आया है उस बजट, वन रिपोर्ट जैसे महत्वपूर्ण मुद्दों को कवर किया गया है और इनका व्याख्यात्मक विवरण मैं आपके सामने थोड़ी देर में प्रस्तुत करता हूं। प्रश्नोत्तर के माध्यम से मैं श्रृंखला आपको हल कराऊंगा। उससे पहले संस्थान की तरफ से एक महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको प्रदान करना चाहूंगा। संस्थान में इस समय 3 बैच सुचारू रूप से संचालित हो रहे हैं, जिसमें यूपीपीसीएस प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा का बैच है, सुपर टेट का बैच है और BEO का बैच है। तीनों बैचेज के नंबर आपके सामने लिखे हुए हैं। याद रखिए, ये मोबाइल नंबर नहीं है, ये व्हाट्सएप नंबर है। इन व्हाट्सएप नंबर पर जिस कोर्स में भी आपको प्रवेश लेना है उस कोर्स में आप एंट्री लिख के भेज सकते हैं। एंट्री लिख के भेज दीजिए। जैसे आपको यूपीपीसीएस के कोर्स में प्रवेश लेना है तो आप एंट्री यूपीपीसीएस लिख दें। सुपर टेट के में प्रवेश लेना है तो आप एंट्री सुपर टेट लिख दें। और खंड शिक्षा अधिकारी BEO के बैच में प्रवेश लेना है तो आप एंट्री BEO लिख के उसके सामने जो नंबर लिखा है उस पर आप व्हाट्सएप कर दीजिए। हमारी टीम तुरंत आपसे संपर्क करेगी और अगले घंटे के अंदर आपको जोड़ लिया जाएगा। एक और मैं बात बता दूं, पीसीएस का जो हमारा प्रारंभिक मुख्य परीक्षा का बैच है वो बहुत अच्छे से संचालित हो रहा है और एक माइलस्टोन बैच आपके लिए बनने जा रहा है। तो जो पीसीएस में एडमिशन लेना चाहते हैं वो इस नंबर पर लिख सकते हैं। सुपर टेट में कल से ही कक्षाएं प्रारंभ हुई हैं, बिल्कुल नवीन बैच है और खंड शिक्षा अधिकारी के बैच के रिव्यूज आप लोगों ने खुद पढ़े हैं, कितने अच्छे से हम इन बैचेस को संचालित कर रहे हैं। तो संस्थान पर भरोसा करते हुए जो भी सदस्य इच्छुक है और अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं, आप वास्तव में चयनित होना चाहते हैं, तो इन नंबर पर व्हाट्सएप एंट्री लिखकर भेज दीजिए, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी। या स्क्रॉलिंग में जो नंबर चल रहे हैं, किसी भी संदेह के लिए आप इस नंबर पर फोन करके भी अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। आइए इस महत्वपूर्ण रटलो श्रृंखला की हम लोग शुरुआत करते हैं। प्रश्नों को डिस्कस करने का क्रम यह रहेगा कि प्रश्न जब स्क्रीन पर आएगा तो मैं स्क्रीन से हट जाऊंगा ताकि आप प्रश्नों उत्तर को साफ साफ देख सकें और इसके बाद मैं व्याख्यात्मक विवरण आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा। इसी कड़ी का पहला प्रश्न ये आपके सामने है।
किस वर्ष तक भारतीय रेलवे ने कार्बन का शुद्ध शून्य उत्सर्जक बनने की योजना बनाई है? देखिए, रेलवे की तरफ से दो महत्वपूर्ण घोषणाएं की गई हैं। 2023 तक रेलवे को 100% विद्युतीकरण करने की योजना है। मतलब जितना भी संचालन होता है उन सभी संचालनों को 100% विद्युतीकरण से जोड़ दिया जाएगा। पहली घोषणा तो यह है, कब तक? 2023 तक। और दूसरा जो प्रश्न आपसे पूछा गया है कि कार्बन का शुद्ध शून्य उत्सर्जक 2030 तक, यह लक्ष्य लिया है रेलवे ने कि 2030 तक यह योजना है कि रेलवे कार्बन का शुद्ध शून्य उत्सर्जक बन जाएगा। तो इस प्रश्न के हिसाब से जो आपका सही उत्तर होगा वो क्या होगा? 2030 होगा। सी ऑप्शन आपका सही होगा। रेलवे लगातार सुधार की प्रक्रिया से गुजर रहा है और किसानों के लिए और सभी क्षेत्रों में रेलवे ने इस बजट में कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं जो मैं आगे भी आपसे डिस्कस करूंगा। आइए, दूसरा प्रश्न है इस कड़ी का आपके सामने, किस योजना के तहत 50 लाख से अधिक लोग मुफ्त इलाज से लाभान्वित हुए? चार विकल्प आपके सामने हैं, प्रधानमंत्री श्रम आरोग्य योजना, प्रधानमंत्री किसान आरोग्य योजना, प्रधानमंत्री आदर्श आरोग्य योजना और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो इसका सही जो उत्तर होगा वो आपका डी होगा, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। हम सभी लोग जानते हैं कि यह दुनिया का सबसे बड़ा स्वास्थ्य देखभाल कार्यक्रम है, दुनिया का सबसे बड़ा स्वास्थ्य देखभाल कार्यक्रम है और 50 लाख से अधिक लोग मुफ्त इलाज से लाभान्वित हो चुके हैं। तो सही उत्तर क्या होगा? डी होगा। आइए तीसरा प्रश्न है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत निःशुल्क और तिर्यक स्वास्थ्य देखभाल उपचार प्रदान करने में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्यों में कौन सा राज्य शामिल नहीं है? चार राज्यों के नाम आपके इसमें दिए गए हैं, तमिलनाडु, गुजरात, महाराष्ट्र और केरल। देखिए, शीर्ष उपचार प्रदान करने वाले राज्यों में 5 राज्य शामिल हैं, जिनमें से 3 के नाम तो आप यहां पे देख ही रहे हैं, तमिलनाडु, गुजरात, केरल। इसके अलावा जो आपके दो राज्य हैं वो दो राज्य हैं छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश। इसके अलावा जो दो राज्य हैं छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश, है ना, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश। अब ध्यान रखिएगा, यह राज्य उपचार प्रदान करने में अगर हम देखा जाए तो यह राज्य शीर्ष प्रदर्शनकर्ता के रूप में उभरे हैं। 5 राज्य, महाराष्ट्र इसमें शामिल नहीं है। आइए अगला प्रश्न है आपका चौथा प्रश्न यहां पर, हाल ही में भारतीय रेल द्वारा प्रमुख शहरों के आसपास छोटे शहरों को जोड़ने के लिए शुरू की गई ट्रेन सेवा का नाम क्या है? चार नाम आप लोगों को दिए गए हैं यहां पर, सेवा सर्विस, कनेक्ट सर्विस ग्रामीण, सेवा सर्विस ग्रामीण और ग्रामीण सेवा। आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर होगा सेवा सर्विस।
सेवा सर्विस जो बड़े शहर हैं उनके आसपास जो महत्वपूर्ण शहर हैं उनको जोड़ने के लिए रेलवे की जो योजना है सेवा सर्विस है। और इसके पहले क्रम में 9 रेलगाड़ियां चलाई गई हैं, 9 रेलगाड़ी चलाई गई है। और सेवा सर्विस की जो पहली रेलगाड़ी है वो दिल्ली से शामली के बीच चलाई गई है, दिल्ली से शामली के बीच चलाई गई है। यह विवरण भी आपको याद रखना है। 9 रेलगाड़ियों का संचालन सेवा के प्रथम चरण में किया जा रहा है। आइए अगला प्रश्न है आपका पांचवा प्रश्न यहां पर, वित्त मंत्री के बजट भाषण के अनुसार किस वर्ष तक भारत को टीबी मुक्त बनाने की घोषणा की गई है? आप बताइए। प्रश्न आपको 4 विकल्प है, इसका उत्तर आप लोग भी करेंगे। और उन्होंने वित्त मंत्री जी ने एक नारा भी दिया है। हाँ, नारा है टीबी हारेगा देश जीतेगा, टीबी हारेगा देश जीतेगा। यह नारा भी आपको दिया गया है बजट भाषण के दौरान टीबी के लिए, ठीक है। दूसरी बात, 70,000 करोड़ रुपए का अनुदान भी दिया गया है इसके लिए, इसकी रोकथाम के लिए, और लक्ष्य रखा गया है 2025 का। तो इसका सही उत्तर आपका क्या होगा? 2025 होगा। 2025 का लक्ष्य रखा गया है, 70,000 करोड़ रुपए का अनुदान दिया गया है और टीबी हारेगा देश जीतेगा इसका प्रमुख वाक्य है। आइए, विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितनी प्रतिशत महिलाएं काम करती हैं, ये आपको बताना है। क्लियर? विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितनी प्रतिशत महिलाएं काम करती हैं? चलिए देखिए, विश्व बैंक ने कुछ आंकड़े अपने प्रदान किए हैं। प्रत्येक वर्ष अगर भारत में देखा जाए तो 1.30 करोड़ लोग रोजगार आयु में प्रवेश करते हैं। रोजगार आयु में प्रवेश करने वालों की संख्या क्या है? 1.30 करोड़ लोग ऐसे हैं जो किसमें प्रवेश करते हैं? रोजगार आयु में प्रवेश करते हैं, रोजगार आयु में प्रवेश करते हैं। और विश्व बैंक ने एक डाटा और भी दिया है कि इतने लोग तो रोजगार आयु में प्रवेश करते हैं, लेकिन जो रोजगार के आपके अवसर हैं उसके हिसाब से अगर हम लोग देखें 30 लाख रोजगार के अवसर प्रत्येक साल पैदा हो रहे हैं। 30 लाख रोजगार के अवसर प्रत्येक साल पैदा हो रहे हैं। आप समझिए, रोजगार आयु में प्रवेश करने वालों की संख्या कितनी है? 1.30 करोड़ लोग। और रोजगार कितने पैदा हो रहे हैं? 30 लाख। मतलब 1 करोड़ व्यक्ति प्रतिवर्ष के हिसाब से अगर हम लोग देखें तो वो समस्या में है रोजगार के हिसाब से। उसमें आपसे प्रश्न पूछा गया है, जो तीसरा डाटा दिया है, कितनी प्रतिशत महिलाएं काम करती हैं, तो ये 27% इसका आंकड़ा है। इस प्रश्न का सही उत्तर सी होगा। जो 27% आंकड़ा है वो विश्व में लगभग लगभग जो सबसे कम देशों के आंकड़े हैं उनके साथ है। तो 27% आंकड़ा बहुत कम है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? 27% होगा। और ये तीन तरह के जो डाटा हैं वो विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार आए हैं, जिसको आपको याद रखना है। आइए अगला प्रश्न है आपका सातवां प्रश्न यहां पर, निम्न में से स्वाइन नियंत्रण के लिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ICAR द्वारा विकसित डायग्नोस्टिक किट का नाम क्या है, है ना? तो इसका जो सही उत्तर आपका होगा वो सही उत्तर होगा सी, हाँ, विल्यूटॉन सैंडविच एलिसा। ये आपका सही उत्तर होगा सी। यह वह किट है जो ICAR द्वारा विकसित की गई है। आइए आठवां प्रश्न जो यहां पर आपका है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ICC के सदस्य के रूप में किन दो देशों को शामिल किया गया? आप जानते हैं कि जिम्बाब्वे और नेपाल इसका सही उत्तर है। क्योंकि जिम्बाब्वे को अभी कुछ दिन पहले निलंबित किया गया था। जिम्बाब्वे की टीम पहले बहुत अच्छी थी जब एंडी फ्लावर और ग्रांट फ्लावर जैसे खिलाड़ी थे, हीथ स्ट्रीक थे, लेकिन लगातार सरकारी हस्तक्षेप के कारण और प्रभावित रहने के कारण कुछ दिन पहले ICC द्वारा जिम्बाब्वे को क्या किया गया था, निलंबित किया गया था। रॉबर्ट मुगाबे जब वहां के शासक थे उस समय बड़ी समस्या आई थी, तो फिर से शामिल किया गया है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? जिम्बाब्वे और नेपाल इसका सही उत्तर होगा आपका, डी ऑप्शन सही होगा। आइए नौवां सवाल, वर्ष 2019 के लिए पशुधन जनगणना का संस्करण, आपको रिक्त स्थान यहां पे भरना है, रिक्त स्थान से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। पशुपालन और डेयरी विभाग मत्स्य मंत्रालय पशुपालन और डेयरी द्वारा जारी किया गया था, यह कौन सा संस्करण था आपको यह बताना था। तो यह जो संस्करण था ये 20वां संस्करण था, 20, तो बी ऑप्शन इसका सही होगा, 20वां संस्करण जारी किया गया था। आइए अगला प्रश्न है 10वां यहां पर, एक्स ईस्ट ब्रिज 5 नामक वायु अभ्यास कौन से में किन दो देशों ने भाग लिया? भारत और हाँ जापान और भारत और संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, जापान और भारत, ओमान और भारत, भारत और श्रीलंका। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ओमान और भारत, है ना। यह युद्धाभ्यास ओमान में आयोजित हुआ। कहां पे आयोजित हुआ? ओमान में आयोजित हुआ, बेस मासिराह में। बेस मासिराह में कहां पे आयोजित हुआ? बेस मासिराह में ये आयोजित हुआ आपका, यहां पर बेस मासिराह में आयोजित हुआ। आइए 11वें प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। 11वां प्रश्न है जल्दी खराब होने वाले उत्पाद। देखिए फोकस देखिए, जल्दी खराब होने वाले उत्पाद के लिए बाधा रहित राष्ट्रीय प्रशीतन आपूर्ति श्रृंखला, नाम इसका याद रखिएगा, ये इस बजट में एक नया शब्द आया है, हेतु भारतीय रेल द्वारा निम्न में से किस सेवा को शुरू करने का प्रस्ताव बजट में घोषित किया गया है? देखिए रेलवे भारत में बहुत बड़ा ट्रांसपोर्टेशन है जो माल ढुलाई का एक प्रमुख साधन है। बहुत सारे उत्पाद ऐसे होते हैं कि जिनकी जो बिक्री करने वाले होते हैं, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण के बीच की दूरी इतनी ज्यादा है कि जब वो उत्पाद अन्य माध्यमों से अन्य ट्रांसपोर्टेशन से भेजते हैं तो खराब हो जाते हैं। और जितना माल होता है, जैसे मान लीजिए 100% माल है तो 80% का ही दाम पहुंचते पहुंचते उन्हें मिलता है।
ऐसी चीजों से निपटने के लिए रेलवे ने अपने नेटवर्क में सुविधा दी है, चाहे वो किसान भाइयों के ऐसे उत्पाद हों या और बिक्री करने वाले जो लोग हों उनके उत्पाद हों, कि उनके उत्पादों को खराब होने से बचाया जा सके। जैसे मछली है, मांस है, दूध है और भी बहुत सारे ऐसे उत्पाद हैं। इसके लिए रेलवे में एक्सप्रेस गाड़ियों में और मालगाड़ियों में प्रशीतक डिब्बे लगाए जाएंगे। प्रशीतक डिब्बे जहां पर जो माल रखा है, तो अगर आपने 100% माल रखा है तो वो 100% माल आपको सुरक्षित रहेगा और पूरे माल का मूल्य आपको मिलेगा। तो ऐसी घोषणा इस बजट में की गई है और इसका नाम क्या है? किसान रेल। तो इसका सही उत्तर हमारा जो होगा वो क्या होगा? ए, किसान रेल आपका सही उत्तर होगा। आइए 12वें प्रश्न की तरफ हम लोग यहां पे बढ़ते हैं। लिखा है उस देश का नाम बताइए जो 2020 तक यूनाइटेड स्टेट्स के दिग्गजों सहित फेसबुक, गूगल और अमेजन जैसे डिजिटल दिग्गजों पर इंटरनेट लेन देन के लिए 3% वेब टैक्स लगाने के लिए तैयार है। नेट सफरिंग बहुत ज्यादा हो रही है, चाहे हम शॉपिंग के लिए कहें, चाहे हम सोशल मीडिया के लिए कहें और चाहे हम किसी और प्लेटफॉर्म के लिए कहें। इटली ऐसा पहला देश है जिसने बीड़ा उठाया है कि वह नेट सफरिंग पर, नेट के लेन देन पर 3% वेब टैक्स लगाएगा और इससे जो मुनाफा उसको होगा वह देश के विकास के कार्यों में लगाएगा। तो अभी तो इटली ने यह घोषणा की है, लेकिन अगर किसी देश ने प्रारंभ किया है और प्रयोग अच्छा रहा तो आप भी तैयार रहिएगा, भविष्य में हो सकता है कि नेट के लेन देन और सफरिंग के लिए आप पर भी कुछ वेब टैक्स लगाए जाए। इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा? इटली होगा। आइए अगला प्रश्न है आपका 13वां प्रश्न है, किस तिथि को सफेद कैन सुरक्षा दिवस मनाया जाता है? तो ये फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, सफेद कैन सुरक्षा दिवस 15 अक्टूबर को आपका प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो इसका उत्तर है 15 अक्टूबर। अभी जो हाल ही में एक एग्जाम हुआ था आपका UPSSSC से, उस एग्जाम में आपसे प्रश्न पूछ लिया गया था, इसलिए महत्वपूर्ण है। 15 अक्टूबर की तिथि आप याद रखेंगे। चलिए 14वां प्रश्न यहां पर आपका है, National Institute for Transforming India, NITI Aayog, full form उसका दिया गया है, ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, कौन सा इंडेक्स है? देखिए इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, यह इंडेक्स ऐसे राज्यों से संबंधित है भारत के भीतर जो नवाचार के क्षेत्र में एक्सीलेंट काम कर रहे हैं और बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, वृद्धि कर रहे हैं। तो नवाचार के क्षेत्र में वृद्धि करने वाले और अच्छा करने वाले राज्यों से संबंधित इंडेक्स है और ये इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है? नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है। तो लिखा है 19 के अनुसार भारत में किस राज्य को सबसे नवीन राज्य के रूप में स्थान दिया गया? किस मामलों में नवीन? नवाचार में नवीन, नवाचार में नवीन। तो नवाचार में नवीन राज्य के रूप में स्थान दिया गया कर्नाटक को। तो इसका जो सही उत्तर आपका होगा वो आपका क्या होगा बताइए? कर्नाटक होगा। आइए अगला प्रश्न आपका है 15वां प्रश्न, लिखा है बजट 2020 में भारत में मौजूद कितने पौराणिक स्थलों को पर्यटन स्थलों के रूप में विकसित किए जाने की घोषणा है। बहुत सारे ऐसे प्राचीन पौराणिक स्थल हैं जिनको पर्यटन स्थलों में जो है पर्यटन स्थलों के रूप में विकसित किए जाने की बात कही गई है। तो इसका सही उत्तर आपका है 5, है ना। अब ये 5 स्थान कौन कौन से, इनका नाम आप जान लीजिए। पहला नाम है सबसे पहले हस्तिनापुर। क्या नाम है? हस्तिनापुर। दूसरा जो आपका नाम है हस्तिनापुर, आप जानते हैं कि यूपी में है। दूसरा नाम है आपका शिवसागर जो असम में है। तीसरा नाम है आपका धौलावीरा, सिंधु नदी घाटी सभ्यता का स्थल है, आप सब लोग जानते हैं, गुजरात में है। चौथा स्थान है आपका आदिचेल्लनूर, आदिचेल्लनूर ये तमिलनाडु में है। और पांचवा स्थान है आपका राखीगढ़ी, यह भी सिंधु नदी घाटी सभ्यता का स्थान है और ये आपका हरियाणा में है। तो ये पांचों स्थानों के नाम आप याद रखिएगा। इसका सही उत्तर आपका क्या होगा? 5। इनको पर्यटन के रूप में विकसित किए जाने की घोषणा इस बजट में की गई है और इसके लिए बहुत सारा बजट आवंटित आपको किया गया है। आइए 16वां प्रश्न जो यहां पे आपका है, doctor Kalam Smriti international excellence award निम्न में से किसे प्रदान किया गया 2019 में? शशि थरूर को, नरेंद्र मोदी को, आंग सान सूकी को, शेख हसीना को। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना को यह पुरस्कार प्रदान किया गया। क्यों किया गया? दक्षिण एशिया में शांति और समृद्धि, शांति, सहयोग और समृद्धि पर उनकी सकारात्मक सोच के लिए, शांति, सहयोग और समृद्धि पर दक्षिण एशिया में उनकी सकारात्मक सोच के लिए यह अवार्ड उनको प्राप्त किया गया। भारत के बड़े वैज्ञानिक पूर्व और अपने भूतपूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम, अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम जी की स्मृति में यह जो है अवार्ड दिया जाता है, इसकी घोषणा की गई थी और इस बार का यह अवार्ड शेख हसीना जी को प्रदान किया गया। आइए 17वां प्रश्न है आपका, हाल ही में सुर्खियों में रहा कोड्यकराई वन्यजीव अभ्यारण्य, हाँ, किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक, तमिलनाडु, उड़ीसा और केरल। चार विकल्प आपको यहां पे दिए गए हैं। तो सही उत्तर आपका होगा तमिलनाडु। तमिलनाडु के वेदारण्यम जिले में स्थित है। तमिलनाडु के वेदारण्यम जिले में स्थित है। हाल ही के समाचार पत्रों में आपने पढ़ा होगा, यह दो कारणों के लिए समाचार पत्रों में सुर्खियों में रहा। हिरणों की कुछ ऐसी प्रजातियां हैं जो विलुप्त होने की कगार पर है, तो उन प्रजातियों के लिए, उनकी संख्या को बढ़ाने के लिए और कुछ हिरणों की प्रजातियों के पुनर्वास के लिए, ये दो कारणों से आपका इस समय चर्चा में रहा। तमिलनाडु इसका सही उत्तर आपका होगा। आइए 18वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
Turbulence and Triumph the Modi years पुस्तक के लेखक कौन है? चलिए, अनीता देसाई, दुर्जोय दत्ता, चेतन भगत, राहुल अग्रवाल। इसका सही उत्तर तो राहुल अग्रवाल है, लेकिन यह पुस्तक केवल राहुल अग्रवाल की नहीं है, इसके साथ संयुक्त रूप से इसको लिखा है भारती एस प्रधान ने। किसने लिखा है? भारती एस प्रधान ने। और इसमें आपके वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के बाल्यकाल से लेकर, नरेंद्र मोदी जी के बाल्यकाल से लेकर उनकी प्रधानमंत्री बनने तक की जो यात्रा रही है, उस संपूर्ण यात्रा का वर्णन किया गया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो आपका डी होगा। लेकिन अगर भारती एस प्रधान से संबंधित किताब भी कभी आपसे पूछी जाए तो इस पुस्तक का नाम आप जरूर याद रखिएगा, turbulence and triumph the Modi years, है ना। आइए, तो सही उत्तर आपका इसका डी है। 19वें प्रश्न की तरफ यहां पर बढ़ते हैं। बजट 2020 के अनुसार किस संस्थान में सरकार के एक हिस्से को बेचे जाने की घोषणा की है, चला। तो देखिए, आप सभी जानते हैं अभी हाल ही में जब बजट आया तो अगले दिन के पेपर पूरे भरे हुए थे। चूंकि LIC में सरकार की काफी हिस्सेदारी है और उस हिस्सेदारी के कुछ हिस्से को IPO के माध्यम से सीधे बेचे जाने की घोषणा भारत सरकार ने की है IPO के माध्यम से। तो उसका सही उत्तर जो होगा वो आपका क्या होगा? बी, LIC। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 20वां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस तिथि वर्ष को भारत सरकार द्वारा स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की गई थी, है ना। तो सही उत्तर आपका है, सब में देखिए गांधी जी के जन्म दिवस की बात की गई है, सन बस आपको सही चेक करना है। तो सही चयन है जो आपका उत्तर है वो डी है, 2 अक्टूबर 2014 को, है ना। तो अब देखिए थोड़ा सा यहां पर एक चीज आप ऐड कर लीजिएगा, 21 जनवरी 2020 को, आपसे कुछ दिन पहले, आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय द्वारा श्रीनगर शहर को खुले में शौच मुक्त शहर का अवार्ड दिया गया है ना। तो जब से 370 और 35 का परिवर्तन हुआ है उसके बाद 21 जनवरी को श्रीनगर शहर को पूर्णतः शौच में मुक्त घोषित किया गया है और इसका अवार्ड इनको दिया गया है। तो इस प्रश्न के साथ इस इंफॉर्मेशन को कनेक्ट करिएगा। आइए 21वां, वेवा एक कल्याण संघ है जो किससे संबंधित है, है ना, WEWA। तो पहले तो मैं इसका फुल फॉर्म आपको बता दूं। हाँ, वुमेन्स एंटरप्रेन्योर वेलफेयर एसोसिएशन, वह महिला व्यवसायियों से संबंधित है, महिला व्यवसायियों से संबंधित है। महिला व्यवसायियों को 10,000 लोगों का एक संघ बना रहे हैं जिनमें वो महिला सशक्तिकरण के लिए काम कर सके, और बेवा महिला व्यवसायियों के सशक्तिकरण के लिए तेजी से काम करने वाला एक संगठन है। एक पेपर में आपसे पूछा भी जा चुका है, ध्यान रखिएगा, है ना। तो मैंने फुल फॉर्म भी इसका बताया और इसका सही उत्तर आपका क्या होगा बताइए, ए होगा। चलिए 22वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
वर्ष 2020 में शिक्षा क्षेत्र के लिए कितने रुपए की राशि आवंटित की गई बजट में? तो सबसे ज्यादा राशि जो है इस बार शिक्षा के लिए आप लोगों को आवंटित की गई है। और यह जो राशि है वो कितनी है, मैं ये नहीं कह रहा हूं सबसे ज्यादा, शिक्षा के लिए सबसे ज्यादा राशि इस बार आवंटित की गई है, है ना। और इसका जो सही उत्तर है वो है आपका कितना, 99,300 करोड़ रुपए की राशि शिक्षा के लिए आवंटित की गई है, जिसमें प्रमुख जो फोकस है वो ऑनलाइन शिक्षा पर है। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति का जो नया मसौदा आया है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति आप जानते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति किसकी सिफारिशों के आधार पर, के कस्तूरी रंजन समिति की सिफारिशों के आधार पर जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति का मसौदा बना है, प्रमुख रूप से इसको लागू करने की बात इसमें की गई है। और ऑनलाइन शिक्षा, समाज की मुख्य धारा से जो वर्ग कटे हुए हैं और वो शिक्षित होना चाहते हैं, घर बैठे ही उनको ऑनलाइन शिक्षा की व्यवस्था की गई है। इसके लिए बहुत सारे डिजिटल कार्यक्रम सरकार द्वारा जारी किए गए हैं जो यूजीसी और इग्नू की देखरेख में संचालित होने चल रहे हैं। आइए, तो इसका सही उत्तर आपका क्या होगा, बी होगा। 23वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने भारत का दौरा किया और मुख्य अतिथि के रूप में भारत के 71वें गणतंत्र दिवस में भाग लिया? कम से कम इसका उत्तर तो मैं चाहूंगा कि आप लोग करें। 21वें का सही उत्तर आप लोग करें, मैं ये चाहूंगा। बताइए, तेजी से बताइए। 21वें ब्राजील के राष्ट्रपति, हाँ, JM Bolsonaro, Jair Messias Bolsonaro, ये ब्राजील के राष्ट्रपति हैं, है ना, ब्राजील के राष्ट्रपति हैं। और यह 71वें गणतंत्र दिवस में इन्होंने क्या किया, भाग लिया मुख्य अतिथि के रूप में। तो इसका सही उत्तर जो होगा वो आपका क्या होगा बताइए, सी उत्तर सही हो जाएगा। आइए 24वें प्रश्न की तरफ यहां से बढ़ते हैं। 24वां प्रश्न है आपका, 4 फरवरी 2020 को 203 किलोग्राम वजन उठाकर अपना ही राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ते हुए किस भारतीय महिला ने स्वर्ण पदक जीता? मीराबाई चानू। क्लियर। इन्होंने अगर हम लोग देखा जाए तो 49 किलोग्राम वर्ग में, 49 किलोग्राम वर्ग में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता 203 किलोग्राम का वजन उठा के, और इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा जो इससे पहले इन्होंने बनाया था थाईलैंड में 201 किलोग्राम वजन का, है ना। तो 49 किलोग्राम वर्ग में यह रिकॉर्ड तोड़ा और मीराबाई चानू इसका सही उत्तर होगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा। और 203 किलोग्राम का इन्होंने वजन उठाकर अपना ही राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा जो इससे पहले 201 किलोग्राम का था। क्लियर, 49 किलोग्राम वर्ग में। तो सही उत्तर आपका क्या होगा, सी होगा। 25वें प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ चलते हैं। विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीतने वाले खिलाड़ी मनीष कौशिक, जिन्होंने एक्सीलेंट प्रदर्शन किया, वो कहां के हैं? वो हरियाणा के हैं। और भारतीय मुक्केबाजी की नई सनसनी के तौर पर वो उभर रहे हैं। वैसे भी हरियाणा से बहुत सारे इससे पहले भी कुश्ती और मुक्केबाज ऐसे हुए हैं जिन्होंने भारत को गौरवान्वित किया है। तो इसका सही उत्तर जो आपका होगा वो क्या होगा, हरियाणा राज्य होगा। आइए, अगर हरियाणा से कोई देख रहा हो तो कमेंट जरूर करें। क्लियर। आइए यह मेरी पुस्तक है रीजनिंग की, आप इसको मंगा सकते हैं 9452275777। अमेजन से भी आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। संपूर्ण रीजनिंग सॉल्यूशन के लिए आपकी ये किताब है, यह नंबर है, इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप बुक लिख के किताब को मंगा सकते हैं। इस किताब से अगर आपने रीजनिंग पढ़ी तो फिर रीजनिंग की किसी भी किताब की आपको जरूरत नहीं होगी किसी भी एग्जाम में। अपनी किताब के बारे में बहुत नहीं बोलूंगा, जिन लोगों के पास किताब है वो कमेंट करके फीडबैक दे सकते हैं। ये नंबर है। आइए आगे बढ़ता हूं। बाघों की संख्या सबसे ज्यादा किस राज्य में है? चलिए ये प्रश्न आप लोग बताइए कि सबसे ज्यादा बाघों की संख्या किस राज्य में है। तो इसका सही उत्तर जो आपका होगा वो होगा <clears throat> देखिए मध्य प्रदेश, है ना। इसका सही उत्तर होगा मध्य प्रदेश। यदि हम पूरे भारत में इस समय देखें तो लगभग गिनती में जितने बाघ हैं वो है 2967, 2967 ये कुल है। अगर हम मध्य प्रदेश में देखें तो 526 बाघों की गिनती मध्य प्रदेश में की गई है। इसके साथ 524 बाघों की गिनती कर्नाटक में की गई है। तो कर्नाटक भी बहुत ज्यादा पीछे नहीं है, सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में है और उसके बाद बाघ कहां पे है बताइए? कर्नाटक में है। इसके बाद उत्तराखंड में है 442, इसके बाद कहां पे 442। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो आपका क्या होगा? सी, मध्य प्रदेश होगा। कुल कितने हैं? 1967। भारत सरकार और बहुत सारे जो है जो ऐसे संगठन है, एनजीओ हैं, वो लगातार इस मुहिम में जो है काम कर रहे हैं कि बाघों की संख्या को निरंतर बढ़ाया जाए। आइए 27वां प्रश्न जो यहां पर आपका है, कौन सा देश अपनी जनगणना में पहली बार एलजीबीटी तीसरे लिंग की गणना करेगा? पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश। का सही उत्तर है Nepal. LGBT, L lesbian, G gay, B bisexual और टी ट्रांसजेंडर, ये एक समूह है। नेपाल ने सब कौन सा देश जनगणना पहली बार तीसरे लिंग की गणना करेगा, इसको थर्ड जेंडर के रूप में हम लोग काउंट करते हैं। और नेपाल ने यह निर्णय लिया है कि सरकारी योजनाओं में, शिक्षा में इनको महत्वपूर्ण स्थान मिल सके, तो उन्होंने इस समूह की गणना अल्पसंख्यक समूह के रूप में, अल्पसंख्यक समूह के रूप में करने का फैसला किया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो कौन होगा? नेपाल होगा, है ना। चलो 28वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। लिखा है, हाल ही में सुर्खियों में रहे मामल्लपुरम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल मामल्लपुरम को सप्त पैगोड़ा के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल सही है, मामल्लपुरम को ही सप्त पैगोड़ा के नाम से जाना जाता है और यह यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल है।
मामल्लपुरम 7वीं शताब्दी के दौरान पल्लव साम्राज्य के दो महत्वपूर्ण बंदरगाह शहरों में से एक था। ये भी बिल्कुल, दूसरा भी बिल्कुल क्या है, सही है। तो एक तथा दो दोनों ही सही है। यहां पर मैं एक और इंफॉर्मेशन आपको दे दूं कि इसको किसने बनवाया था। अगर जो है ये बात हो कि किसने बनवाया था, तो लगभग लगभग चेन्नई से 60 किलोमीटर की दूरी पर बंगाल की खाड़ी के कोरोमंडल तट पर स्थित है। कहां पर स्थित है? हाँ, चेन्नई से लगभग जब आप 60 किलोमीटर की दूरी पर जाएंगे तो बंगाल की खाड़ी के कोरोमंडल तट पर यह स्थित है, कोरोमंडल तट पर यह स्थित है। और पल्लव शासक 7वीं शताब्दी में पल्लव शासक नरसिंह वर्मन ने इसका निर्माण कराया था। किसने निर्माण कराया था? 7वीं शताब्दी में पल्लव शासक जो थे, कौन? नरसिंह वर्मन, उन्होंने इसका निर्माण कराया था। तो इसका डी ऑप्शन सही होगा, पहला और दूसरा दोनों ही क्या है, सही है। आप में से बहुत सारे लोगों के मैं कमेंट अलग अलग पढ़ता रहता हूं, मैं अभी आगे भी कंटिन्यू करता हूं, लेकिन कुछ सूचना आपको दे दूं। आप आरओ के बैच के लिए बहुत परेशान रहते हैं। आरओ के लिए क्रैश कोर्स संस्थान द्वारा निश्चित रूप से लाया जाएगा, आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। 65 से 70 दिन का एक मारक क्रैश कोर्स होगा। 20 तारीख के रात में 8 बजे हम इसकी सूचना आपको प्रदान करेंगे। तो जो लोग आरओ एआरओ जो 2016 वाला था, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग वाला जो कैंसिल हुआ है, अगर आप उसके विषय में कोई भी जानकारी चाहते हैं तो रुक जाइए, आप अपनी तरफ से पढ़ाई करते रहे। हम लोग 20 तारीख से इसके बैच को निश्चित रूप से प्रारंभ करेंगे। आइए अगला प्रश्न जो आपका यहाँ पे है, 29वें प्रश्न की तरफ हम लोग पढ़ते हैं। किस स्तनपायी की पहचान चीन के शोधकर्ताओं द्वारा वायरस के मेजबान के रूप में की जाती है, है ना? वायरस के मेजबान के रूप में किसकी पहचान की जाती है? तो सही उत्तर होगा आपका पेंगोलिन की। पेंगोलिन की पहचान वायरस के मेजबान के रूप में की जाती है। यह जीव एशिया के दुर्लभकारी स्तनधारी श्रेणी में है। यह जीव एशिया के दुर्लभकारी स्तनधारी श्रेणी में आता है और IUCN की लाल सूची में शामिल है। यह जीव IUCN की लाल सूची में शामिल है, लाल सूची में शामिल है। इस समय देखिए थोड़ा सा बैक्टीरिया वायरस पर ध्यान रखिएगा, कोरोना भी बहुत ज्यादा चल रहा है। मैं अभी कोरोना से संबंधित प्रश्न भी आपसे डिस्कस करने वाला हूं। आइए अगला प्रश्न है आपका 30वां। हाल ही में राजस्थान के किस शहर को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची का प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ? जयपुर। इससे पहले भी मैं इस रटलो में इस प्रश्न को आपको हल करा चुका हूं, फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है। 31वां प्रश्न है आपका, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए नेपाल ने हाल ही में कौन सा अभियान शुरू किया? प्रत्येक देश अपने यहां पर्यटन को बढ़ावा दे रहा है। पर्यटन आज कमाई का एक प्रमुख साधन बना हुआ है। अगर आपके पास ऐसे स्थल है, अगर आपके पास ऐसे स्थान है, प्राकृतिक सौंदर्य है, तो पर्यटन इस समय प्रत्येक देश की अर्थव्यवस्था और कमाई का एक प्रमुख साधन के रूप में उभर रहा है, है ना। लोगों में घूमने की प्रवृत्ति, विश्व को जानने की प्रवृत्ति भी बहुत बढ़ रही है। इसी क्रम में नेपाल द्वारा भी अभियान शुरू किया है जिसका नाम है भ्रमण नेपाल 2020, है ना। भ्रमण नेपाल 2020। और नेपाल बहुत खूबसूरत भी है, है ना, नेपाल बहुत खूबसूरत भी है। तो इसका सही उत्तर होगा आपका सी। आइए कोरोना वायरस के संदर्भ में निम्नलिखित इस प्रश्न को आप अच्छे से देखिएगा क्योंकि काफी जानकारी इस प्रश्न के रूप में मैं आपको प्रदान करूंगा। कोरोना वायरस का बाहरी खोल मुकुट जैसा दिखता है, है ना। कोरोना वायरस का बाहरी खोल मुकुट जैसा दिखता है और क्राउन को लैटिन भाषा में कोरोना कहा जाता है। बिल्कुल सही है, है ना, बिल्कुल सही है। कोरोना वायरस के संदर्भ बाहरी खोल उसका मुकुट जैसा दिखता है और क्राउन को लैटिन भाषा में क्या कहा जाता है? कोरोना। तो अगर आपसे कहा जाए कि नाम कैसे आया, तो इसका जो बाहरी भाग है वो मुकुट जैसा दिखता है। कैसा दिखता है? क्राउन को। और इसी क्राउन को लैटिन भाषा में हम क्या कहते हैं? कोरोना। तो यहां से तो इसका नाम आया। कोरोना वायरस की एक प्रजाति है, वायरस की एक प्रजाति है जो मनुष्यों तथा जानवरों में मांस संबंधी बीमारियां पैदा करते हैं। बिल्कुल। तीसरा, काफी समय तक जानवरों के संपर्क में रहने या कच्चा मांस खाने से भी यह रोग हो जाता है। कोरोना वायरस के प्रकोप को देखते हुए सरकार ने चीन से यात्रियों के भारत आने पर रोक लगा दी है। चारों बिल्कुल सही है। उपरोक्त सभी, इसका उत्तर क्या होगा? डी, उपरोक्त सभी। इसके साथ साथ ही मैं एक और जानकारी आप लोगों को यहां पर देना चाहूंगा। हाँ, इसका उत्तर होगा उपरोक्त सभी। WHO ने कल ही कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम घोषित किया है, है ना, जिसको हम कहते हैं कोविड-19। कल WHO द्वारा कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम घोषित किया गया है, जो क्या है बताइए? कोविड-19, है ना। तो कोविड-19 कोरोना का ऐसा आधिकारिक नाम है जो WHO द्वारा घोषित किया गया है, ध्यान रखिएगा। आइए 33वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बजट 2020 के भाषण में वित्त मंत्री द्वारा किसानों को अपनी फसल जल्द से जल्द बाजार में पहुंचाने के लिए किस नाम से नई योजना आरंभ किए जाने की घोषणा की गई है? तो इसका सही उत्तर है कृषि उड़ान योजना, है ना, कृषि उड़ान योजना इसका सही उत्तर आपका होगा। फैक्चुअल इंफॉर्मेशन थी 34वां। भारतीय रेलवे ने सभी प्रकार की सुविधाओं के लिए कौन सा एकीकृत हेल्पलाइन नंबर जारी किया है? 139, जिसमें 12 भाषाओं में आपको 12 भाषाओं में इस बजट में बताया गया है। 24x7 आपको सेवा मिलेगी। किसी भी मदद के लिए आप इन 12 भाषाओं में 139 पर कॉल करके जानकारी कर सकते हैं। तो आप कहेंगे सर 139 तो पहले से भी था, लेकिन कुछ नई भाषाओं को ऐड करते हुए इसकी सुविधाओं को और क्या किया गया है, अपडेट किया गया है। चलिए 35वां प्रश्न है आपका, राम मंदिर निर्माण के लिए हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा गठित ट्रस्ट का नाम क्या है? अभी सरकार ने घोषणा की है, इसका नाम है राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र, है ना। और यह 15 सदस्यीय है, 15 सदस्य है, इसमें कुल 15 सदस्य है, जिसमें से 10 सदस्यों को वोटिंग का अधिकार है। महत्व जो वकील है के पारासरन जो वकील साहब हैं जिन्होंने इस केस को लड़ा है 92 वर्ष के, उसको इनका अध्यक्ष जो है बनाया गया है और राम मंदिर की जो जमीन का कब्जा है वो इन्हीं को सौंपा गया है, है ना। 10 लोगों को इसमें वोटिंग का अधिकार है, 15 सदस्य है और घोषणा की गई है श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के रूप में। आइए कौन सा देश भारतीय पासपोर्ट धारकों के लिए मुफ्त यात्रा समाप्त करता है? भूटान। भूटान ने भारतीय पासपोर्ट धारकों के लिए मुफ्त यात्रा को समाप्त किया है। अब भूटान ने घोषणा की है कि प्रत्येक दिन का 1200 रुपए आपको वहां पर देना पड़ेगा यदि आप भूटान को देखना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं। ये प्रतिदिन का है तो ये अतिरिक्त आपको वहां पे देना होगा। तो भूटान इसको लगाने वाला ये राज्य है और इसका सही उत्तर आपका क्या होगा बताइए? भूटान होगा। आइए 37वें प्रश्न की तरफ हम लोग तेजी से बढ़ते हैं। टाइफून कम्मूरी से निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में प्रभावित रहा है ना? Typhoon Kammuri, Philippines, Sri Lanka, Ghana, Nigeria. तो इसका सही उत्तर होगा फिलीपींस, है ना, फिलीपींस इसका सही उत्तर होगा। मैं इसके बारे में कुछ और अतिरिक्त जानकारी आप लोगों को प्रदान कर दूं। उष्ण चक्रबंधीय चक्रवातों को चीन सागर क्षेत्र में टाइफून कहते हैं। किस प्रकार के चक्रवातों को? उष्ण चक्रबंधीय जो चक्रवात आपके होते हैं उनको हम लोग चीन सागर क्षेत्र में क्या कहते हैं? टाइफून कहते हैं। चीन, जापान और फिलीपींस में इनके आने की बारंबारता लगातार रहती है। लगभग लगभग 20वां टाइफून इस वर्ष का ही फिलीपींस में था और इससे काफी नुकसान हुआ। इसका नाम क्या था? कमूरी। तो इसका सही उत्तर आपका क्या होगा बताइए? फिलीपींस होगा। आइए 38वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अभी हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने पेट्रोलियम उत्पादों की खुदरा बिक्री के लिए निम्न में से किस विदेशी कंपनी के साथ करार किया है? तो इसका सही उत्तर होगा ब्रिटिश बीपी। British BP. अभी भी रिलायंस के पास बहुत सारे पेट्रोल पंप हैं, लेकिन उन्होंने तेल की खुदरा बिक्री के लिए विदेशी कंपनी के साथ करार किया है, ब्रिटिश बीपी के साथ। आइए 39वां प्रश्न जो आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बिल्कुल आइए, पद्म पुरस्कारों से जुड़ा है। एमसी मैरी कॉम को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया और वो मणिपुर से हैं, बिल्कुल सही है जानकारी। पीवी सिंधु को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया और तेलंगाना से है, सही है। गुरु शशधर आचार्य को पद्म विभूषण मिला, वह एक कलाकार है, तीसरा गलत है। एकता कपूर को पद्मश्री से सम्मानित किया गया, बिल्कुल सही है। पद्म पुरस्कारों के बारे में आपको बता चुका हूं, 1, 2 और 4 इसका सही उत्तर आपका होगा, तीसरा विकल्प आपका सही नहीं है। आइए 40वां प्रश्न है आपका, हाल ही में केंद्र सरकार ने देश भर में कितने मेगा फूड पार्कों की स्थापना को मंजूरी दी? तो इसका जो सही उत्तर आप लोगों का होगा वो 40वें प्रश्न का वो सही उत्तर आपका होगा 39, है ना, 39। आप जानते हैं कि यहां पर केंद्रीय खाद्य एवं प्रसंस्करण मंत्री हरसिमरन कौर ने यह घोषणा आपकी संसद में की है। 39 इसका सही उत्तर आपका होगा। आइए 41वें प्रश्न पर चलते हैं। डिफेंस एक्सपो 2020 का आयोजन निम्न में से किस शहर में किया गया? लखनऊ में आयोजन किया गया और यह इसका 11वां संस्करण था।
11वां संस्करण था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया है ना। ये तो एक बेसिक इंफॉर्मेशन हो गई कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ में जो है इसका शुभारंभ किया गया। इसके अलावा अगर हम लोग देखें तो लगभग 856 भारतीय कंपनियों ने इसमें भाग लिया और 112 विदेशी कंपनियों ने भाग लिया। 856 भारतीय कंपनी थी और 112 आपकी क्या थी, विदेशी कंपनी थी, और 24 देशों के रक्षा विशेषज्ञ इसमें शामिल हुए। 24 देशों के रक्षा मंत्री और रक्षा विशेषज्ञ इसमें शामिल हुए। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 42वां प्रश्न है आपका, राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष किसे बनाया गया? रिपीटेशन है, अभी मैंने आपको बताया के पाराशरन को। आइए पूरी जानकारी दी। 43वां प्रश्न है, 22वां इंटरनेशनल सी फूड शो कहां आयोजित हुआ, है ना। अच्छा प्रश्न है। मुंबई, सूरत, पणजी, कोच्चि। कोच्चि में आयोजित हुआ, जहां पर मत्स्य पालन और प्रसंस्करण की पूरी श्रृंखला को प्रदर्शित किया गया। सी फूड तो आप समझते ही हैं, लेकिन इसमें प्रमुखता जो थी वो मत्स्य पालन और प्रसंस्करण की थी। इसकी पूरी श्रृंखला को यहां पर प्रदर्शित किया गया। कोच्चि इसका सही उत्तर है आपका डी। आइए 44वां प्रश्न यहां पर आपका है, हाल ही में आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2020 का खिताब किसने जीता? 5 दिन पहले की बात है। भारत और बांग्लादेश के मध्य इसका फाइनल हुआ और खिताब किसने जीता? बांग्लादेश में, बांग्लादेश ने जीता। और इसका आयोजन कहां हुआ था? दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। दक्षिण अफ्रीका में इसका आयोजन हुआ था। इससे पहले भारत 4 बार यह खिताब जीत चुका है, 4 बार यह खिताब जीत चुका है। अगर इस बार और भारत जीतता तो 5वीं बार यह खिताब जीतता, लेकिन इस बार यह खिताब किसने जीता? बांग्लादेश। बांग्लादेश की किसी भी आईसीसी खिताबी टूर्नामेंट में अंडर 19 ग्रुप में पहली जीत थी और इसके लिए बांग्लादेश बधाई के पात्र है, उन्होंने अच्छा क्रिकेट खेला। आइए 45वां प्रश्न आपका है, विश्व मृदा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो आप बताइए इसका सही उत्तर। तो इसका सही उत्तर आपका होगा 5 दिसंबर को। विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है बताइए? 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस आपका मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा। देखिए, स्वस्थ मृदा के महत्व पर ध्यान केंद्रित करने के लिए, जागरूकता फैलाने के लिए और मृदा संसाधनों के स्थायी प्रबंधन हेतु यह जो है इस बार इस पर फोकस किया गया। और थीम क्या थी? मृदा कटाव को रोके और हमारा भविष्य सुरक्षित करें। मृदा कटाव को रोके और हमारा भविष्य सुरक्षित करें। जैसे हम व्यक्तियों को सुरक्षित रखते हैं, जैसे हम अपनी मशीनों को सुरक्षित रखते हैं, वैसे मृदा को भी सुरक्षित रखने की बहुत जरूरत है और इसके लिए बहुत सारे उपाय किए जा रहे हैं। तो इसका सही उत्तर आपका होगा वो क्या होगा? 5 दिसंबर। आइए 46वां प्रश्न देखते हैं। फरवरी में नागालैंड के बाद निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हार्नबिल महोत्सव को <coughs> माफ करें, मैं फिर से पढ़ रहा हूं। फरवरी में नागालैंड के बाद निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हार्नबिल महोत्सव को इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए आयोजित करता है? देखिए नागालैंड तो करता ही है, और नागालैंड में एक पूरा गांव है कासमा। नागालैंड में एक पूरा गांव है कासमा, है ना, जो इसके लिए बहुत प्रयासरत है। हार्नबिल जो है, अगर हम लोग देखें ना, तो कासमा भी लिखा है, कहीं कहीं किसामा भी लिखा है। तो हार्नबिल जो एक पक्षी है, ये इसको कहीं कहीं किसामा भी लिखा गया है, कंफ्यूज मत होइए, कासमा भी लिखा गया और किसामा भी लिखा है। यह पूरा गांव है जो हार्नबिल पक्षियों को बहुत मानता है, उनको अपनी जातक कथाओं से जोड़ता है और उनके संरक्षण के लिए उपाय करता है। ये तो नागालैंड की बात हो गई, लेकिन प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, नागालैंड के बाद निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हार्नबिल महोत्सव को इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए आयोजित करता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका त्रिपुरा। क्या होगा? त्रिपुरा। त्रिपुरा में हार्नबिल पहाड़ियां हैं। त्रिपुरा में हार्नबिल जो है वो एक पूरा क्षेत्र है जो इन्होंने हार्नबिल क्षेत्र जिसको माना है। तो बारामुरा इको पार्क में 2 दिवसीय हार्नबिल महोत्सव का आयोजन किया गया। त्रिपुरा के बारामुरा हिल्स में स्थानीय समुदाय हार्नबिल पक्षियों के संरक्षण के लिए जाना जाता है ना। तो बारामुरा जो हिल्स है इनको हार्नबिल हिल्स भी कहा जाता है, हार्नबिल हिल्स भी कहा जाता है, और इनका नाम है बारामुरा हिल्स, बारामुरा हिल्स, है ना। तो ये त्रिपुरा में है। इसका सही उत्तर आपका क्या होगा बताइए? त्रिपुरा होगा। आइए 47वां प्रश्न है आपका, भारत के समर्थन से किस पड़ोसी देश में अरुण 3 पनबिजली परियोजना बनाई जा रही है? तो इसका सही उत्तर जो आपका होगा, इसका सही उत्तर है नेपाल में। इसका सही उत्तर आपका क्या है बताइए? नेपाल है। सी ऑप्शन सही होगा। 48वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में फिसलकर किस स्थान पर पहुंच गया? 40वें स्थान पर पहुंच गया। इससे पहले 36वें स्थान पर था। तो ताजा रेटिंग में कौन से स्थान पर पहुंच गया? 40वां। और शीर्ष देश इसमें कौन सा है? अमेरिका। अमेरिका इसमें शीर्ष देश है, अमेरिका शीर्ष देश है। और ये नया एकदम आपका इंडेक्स है। आइए 2020 का 4 स्थान हम लोग फिसल गए। कोरोना वायरस के मामलों की पुष्टि के बाद भारत के किस राज्य द्वारा राज्य की आपदा की घोषणा की गई? केरल। केरल के मुख्यमंत्री ने राज्य की आपदा इसको माना है। कोरोना एक खतरनाक वायरस है, आप लोग जानते हैं, और यहां पर राज्य की आपदा की इसकी घोषणा की गई कोरोना वायरस को लेकर। कुछ मामले आए भी है, 2 मामलों की खोज हुई है। आइए, केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय ने श्रमिकों व रोजगार प्रदाताओं की शिकायतों का निवारण करने हेतु किस नाम से ऐप एवं पोर्टल लॉन्च किया? संतुष्ट पोर्टल।
अगर आपसे पूछा जाए संतुष्ट पोर्टल किससे संबंधित है, केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय से संबंधित है। क्या विषय है? श्रमिकों व रोजगार प्रदाताओं की शिकायतों का निवारण करने हेतु एक ऐप एवं पोर्टल लॉन्च किया गया। तो ये आज के रटलो के 50 प्रश्न थे, कैसे लगे बताइएगा। अगले रटलो के साथ आपके समक्ष फिर से उपस्थित होऊंगा। आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, अपना ख्याल रखिए और इस श्रृंखला को कैसा लगा कमेंट नीचे जरूर किया करिए, डिस्क्रिप्शन में जब पढ़ा करिए। आपके यही कमेंट हमारी ऊर्जा है और यही कमेंट संस्थान की पूंजी है। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।